आधुनिक समय में बंगाल में पंडित ईश्वर चंद्र विद्या सागर ने सबसे पहले विद्वा विवाह को प्रोचाहन दिया इसके लिए उनके द्वारा किये गए अथक प्रयासों के फल स्वरूफी 1856 में कानून बनाया गया महान आध्यात में गुरू स्वामे विवेकनंद और अन्य चैतन्य महान हस्तियों ने भी विद्वाओं के विवाह को प्रोचाहित कर उन्हें बहतर जीवन सुनश्रित करने का समर्थन किया है इन्ही महापुर्शों की सोच और चिंतन को आगे बढ़ाते हुए विद्वाओं को अधिक खुशाल पारिवारिक जीवन जीने में मदद के लिए मुख्यमंत्री श्री शिवराद सिंग चौहान ने मध्यप्रदेश में मुख्यमंत्री कल्याणी सहायता योजना की है विद्वा शब्द को लेकर समाज की सोच में बदलाव की उद्देश से अब शासिकी दस्तावेजों में विद्वा की जगह कल्याणी शब्द उपयोग किया जाएगा कल्याणी के साथ विवा करने पर दो लाख रुपे प्रोचसाहन राशी के रूप में दी जाएगी उनकी आर्थिक सुरक्षा के लिए 18-89 वर्ष तक प्रतिमाह 300 रुपे और 80 वर्ष से अधिक उम्र होने पर प्रतिमाह 500 रुपे पेंशन देने का प्रावधान किया गया है इनसे अब कल्याणी भी फिर से सुखी पारिवारिक जीवन जी सकेगी सामाजिक अधाना में बदलाव की नई पहल